अस अ, श्री कामेश्वर मंदर जेह्ड़ा अखनूर च ऐ, बड़ा इतिहासक मंदर ऐ। द्वापर अ, युग दा अ, इतिहास ऐ इस अ, मंदर दा। और एह् अंदर जेह्ड़ियां एह् त्रै पिंडियां जेह्ड़ियां स्थापत होई दियां न, जिंदे उप्पर अ, भगत शरधालु जलाभिषेक करदे न। एह् द्वापर युग दियां एह् त्रै पिंडियां न। और जि'यां कि हून सौन म्हीना जा करदा ऐ, अ, बडले कोला मूल न्हेरे कोला लेइयै ते सं'ञा तक्कर इत्थै जेह्ड़े अ, शिव भगत न लगातार आवा करदे न। खास तौर पर इस म्हीनै इत्थै शिव भगतें दा जेह्ड़ा ऐ ओह् तांता जेह्ड़ा ऐ, किट्ठ जेह्ड़ा ऐ ओह् लग्गे दा रौंह्दा ऐ। और इस थाह्रा दा जेह्ड़ा बड़ा मता जेह्ड़ा ऐ ओह् धार्मिक जेह्ड़ा म्हत्तव ऐ ओह् मन्नेआ जंदा ऐ। और शरधालु बड़ी श्रद्धा कन्नै अ, बाबा बर्फानी शिव भोले दे अ, एह् जेह्ड़ियां इत्थै एह् बनी दियां न, पिंडियां बनी दियां न, उं'दा जला अभिषेक जेह्ड़ा ओह् करदे न। इस मंदर च बक्ख-बक्ख देवी देवतें दियां जेह्ड़ियां मूर्तियां न ओह् स्थापत कीती गेदियां न, जित्थै शरधालु बड़ी श्रद्धा कन्नै, बड़ी अकीदत कन्नै अपनी श्रद्धा दे फुल्ल चढ़ांदे न ते अपनियां मनोकामना जेह्ड़ियां न उंदियां मन्नतां करदे न, उं'दे थमां मंगदे न। और आखेआ जंदा ऐ कि जेह्ड़ी बी मनोकामना इस श्री कामेश्वर महाराज दे मंदर च कीती जंदी ऐ ओह् पूर्ण होंदी ऐ। मंदर दे बाह्र इक विशाल अ, शिवलिंग जी दी स्थापना कीती गेदी ऐ। और तुस दिक्खा करदे हो कि किन्ना अ, विशाल जेह्ड़ा अ, शिवलिंग ऐ उसदी स्थापना इत्थै कीती गेदी ऐ। इत्थै बी जेह्ड़े शिव भगत न ओह् जलाभिषेक करदे न और अपना सीस इत्थै बी नभांदे न। तो मेरी खब्बी बक्खी नंदी जी महाराज दी जेह्ड़ी मूर्ति ऐ ओह् बनाई गेदी ऐ। और इत्थें बी अ, तुस दिक्खा करदे हो कि बाल्टियां जेह्ड़ियां न, की के जिस बेल्लै अ, शरधालु शिव भगत इत्थै जलाभिषेक करदे न ते बाल्टियां जेह्ड़ियां न इत्थै बाह्र रक्खी गेदियां न, इं'दे च साफ सुथरा जेह्ड़ा पानी ऐ ओह् भरियै ते अंदर जेह्ड़ियां अ, मूर्तियां स्थापत कीती गेदियां न अ, उ'नेंगी जलाभिषेक करदे न। और इत्थें बाह्रें बी जेह्ड़ा शिवलिंग स्थापत कीता गेदा ऐ उस च उस उप्पर जलाभिषेक जेह्ड़ा ऐ ओह् कीता जंदा ऐ। श्री कामेश्वर महादेव दा जेह्ड़ा मंदर अखनूर ऐ उसदे बारे च जानकारी देआ करदे न महामंडलेश्वर श्री महंत रामेश्वर दास जी। तो महामंडलेश्वर जी, जेह्ड़ा एह् मंदर ऐ श्री कामेश्वर महाराज दा, एह्दा इतिहासक पक्ख केह् ऐ?
यह जो कामेश्वर महादेव का देव स्थान है, यह स्थान द्वापर युग से इसका संबंध है। द्वापर में युग में हुआ है महाभारत का युद्ध। महाभारत का युद्ध हुआ है कौरव और पांडवों के बीच में। कौरव हुए हैं सौ, पांडव हुए हैं पांच। पांडवों में से एक हुए हैं भीम, और भीम का बेटा हुआ है घटोत्कच, और घटोत्कच का बेटा हुआ है बर्बरीक, जो भगवान शंकर का अनन्य उपासक हुआ है। और भगवान कामेश्वर महादेव के शिवलिंग को वो भुजा में बांध कर रखता था, क्योंकि भगवान का त्रिकाल पूजन अभिषेक करता था। जहाँ भी समय हुआ भगवान का अभिषेक किया, और भगवान के भक्ति के कारण भगवान ने उसको बहुत ही शक्ति प्रदान थी। वह जो राजा था, वह उसके मन में इच्छा आई कि मैं महाभारत के युद्ध को देखने जाऊं। जब वहाँ पहुंचा युद्ध के मैदान में, तो भगवान श्री कृष्ण सभी का परिचय आदान प्रदान हो रहा था। तो बर्बरीक से पूछा गया, भाई तुम कहाँ से आए हो, किस लिए आए हो, क्या तुम्हारा नाम है? तो राजा ने कहा, मैं कश्मीर का राजा हूँ और जो यह महाभारत का युद्ध होने जा रहा है इसको देखने की इच्छा से मैं यहाँ पर आया हूँ। भगवान ने कहा, भाई तुम युद्ध को देखने आए हो, पर युद्ध का नियम है कि युद्ध में वही होगा जो युद्ध करेगा, तो क्या तुम युद्ध करोगे? राजा ने कहा, मैं युद्ध करूँगा जो पक्ष हारेगा। तो भगवान ने कहा, अपनी योग्यता का परिचय दो। राजा ने कहा, मेरे पास तीन बाण हैं जो भगवान शंकर की कृपा से प्राप्त हुए हैं। राजा ने एक बाण लिया और बाण को धनुष पर रखा और बाण को छोड़ दिया। बाण ने क्या किया, एक पीपल के वृक्ष के एक एक करके सारे पत्तों का भेदन कर दिया। तब एक पत्ते को भगवान श्री कृष्ण ने अपनी योग माया से दाहिने पैर के नीचे छुपा लिया। जो तीर था वृक्ष के संपूर्ण पत्तों का भेदन करता हुआ भगवान श्री कृष्ण के दाहिने पैर के ऊपर खड़ा हो गया। और तब भगवान से कहते हैं कि अपने पैर को हटाओ, नहीं तो आपके पैर का भेदन करता हुआ इस पत्ते का भेदन यह तीर करेगा। भगवान ने पैर को हटा लिया, तीर ने पत्ते का भेदन किया और पुनः तरकस में आ गया। भगवान ने विचार किया कि हारेगा कौरव, जीतेगा पांडव, और इस वीर का कहना है कि जो पक्ष हारेगा उससे मैं लड़ूंगा। तो भगवान ने कहा, भाई जो वीर होता है वो दानी होता है, तो क्या तुम दानी हो? उन्होंने कहा, मैं दानी हूँ, बताओ क्या चाहिए? भगवान ने कहा, अगर तुम दानी हो तो मेरे को भिक्षा में तुम्हारा यह शीश चाहिए। राजा ने कहा, मैं शीश दूंगा, पर मेरी लालसा है युद्ध को देखने की, और युद्ध को देखने से पूर्व मैंने शीश दे दिया तो मेरी लालसा पूर्ण नहीं होगी। भगवान ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे शीश को इसी पीपल के वृक्ष से टांग दूंगा और मस्तिष्क में प्राण डाल दूंगा, जिससे यह शीश संपूर्ण महाभारत का युद्ध देख सकेगा। राजा ने धनुष की डोर से शीश को काटा और भगवान को दे दिया। भगवान ने पीपल के वृक्ष से शीश को टांग दिया और मस्तिष्क में प्राण डाल दिए। अब जो शीश था वो महाभारत का युद्ध वहाँ से देख रहा है। जो धड़ था वो घोड़े पर सवार हुआ और अपनी दादी हिडम्बा के पास जाने को वह धड़ निकल पड़ा। जब वो यहाँ से जा रहा था, नदी को पार कर रहा था, तो चिनाब दरिया को, तो यहाँ पर कुछ लोग स्नान कर रहे थे, पानी घर ले जा रहे थे, कुछ कर रहे होंगे।
चनाब को।
काफ़ी लोग इस चुनाव के नज़दीक थे, तो उन लोगों ने देखा धड़ जा रहा और शीश नहीं है, तो शोर होने लगा, देखो धड़ जा रहा है और शीश नहीं है। ये चर्चा का विषय बना। धड़ वहाँ से आता गया और आके आकर यहाँ पर वो धड़ गिर जाता है।
अच्छा, जहाँ पे ये मंदिर बना हुआ।
जहाँ ये मंदिर बना है। अब धड़ा धड़ पड़ा रहता है। जहाँ ये ज़मीनें होंगी उस समय जो समाज रहा होगा, कुछ समय उपरांत उन समाज ने देखा कि यहाँ पर ये तीन शिवलिंग प्रकट हैं, निकले हुए हैं। तो जिन लोगों ने शोर मचाया था वो भी भय से व्याकुल थे, घर में डरे हुए थे और बड़े परेशान थे कि धड़ को देखा शीश नहीं है। अब ये समय बीतता गया, जब शिवलिंग देखे तो भगवान ने उनको जतलाया कि ये मैं वह राजा हूँ जिसको देखकर तुमने शोर मचाया था, अब इस रूप में मैं पड़ा हूँ। तो जो खंडित पिंडी है वो धड़ का रूप है, और जो बीच का शिवलिंग है वो भुजा में बंधे भगवान शंकर का शिवलिंग है, और जो यहाँ का बड़ा शिवलिंग है वो उनके घोड़े का शिवलिंग है। ये तीन शिवलिंग जो हैं ये द्वापर युग महाभारत के हैं। तब लोगों का आना जाना धीरे धीरे शुरू हो गया, लोग मत्था टेकते रहे, आते जाते रहे, समय बीतता गया। फिर Jammu Kashmir बड़ी धार्मिक भूमि है, राजाओं की भूमि है, राजा यहाँ के बड़े धार्मिक हुए हैं। उन्होंने देखा जंगल है, इसको पिंडियों को उखाड़ कर हम नदी के किनारे स्थापित कर देंगे तो वहाँ लोग आसानी से जलधारा करेंगे, क्योंकि ये सारा जंगल ही था जब जहाँ पर ये मंदिर है, पूरा छोटा सा छपड़ी थी, ये बारिश का पानी वगैरह यहाँ भर जाता था। अब तो समय के मुताबिक जगह बन गई है, पहले खाई थी, नाला था, और ऐसा ही था सब कुछ, खड्ड थी।
खड्ड।
तो ये तो बड़ा कठिनाई से बना है। तो परिश्रम किया, खुदाई होती गई और शिवलिंग जमीन के अंदर जाते गए। फिर राजा को स्वप्न दिया कि मैंने कहीं नहीं जाना है, तो राजा छोड़कर चला गया।
अच्छा, जहाँ पे खुदाई शुरू कर दी।
खुदाई की राजा तभी डूंगा है ना, डूंगा इसलिए है कि राजा ने खुदाई की, तो राजा छोड़कर चला गया, इसलिए डूंगा है।
हाँ हाँ।
फिर धीरे धीरे मंदिर बन गया और लोग आते जाते रहे और बड़ी श्रद्धा से लोग आते हैं और भगवान कामेश्वर उनको मुरादें पूरी करते हैं। तो ये डिंगा इसलिए है। अब कामेश्वर नाम भगवान शंकर के हजार नाम हैं, उसमें एक नाम आता है कामेश्वर। काम जमा ईश्वर, कामना को देने वाला ईश्वर। तो जो जिस प्रकार की लालसा से आया वह कामना पूर्ण हुई, तो आश्रम का नाम पड़ गया कामेश्वर। अब तब से लोग आते जाते रहे। अब यहाँ पर शिवरात्रि को या ऐसे भी सोमवार में ऐसे रोज़ काफ़ी संख्या में लोग बड़ी दूर दूर से आते हैं और शिवरात्रि को बड़ा विशाल मेला, कई हजारों की संख्या में मेला यहाँ लोगों का आना जाना रहता है। अभी ये श्रावण मास भी चल रहा है, तो श्रावण मास में लोगों का काफ़ी संख्या में आना जाना।
बिल्कुल। तांता लग्गेआ रौंह्दा।
आज प्रातः मैं देख रहा हूँ तीन बजे से लोगों का आना यहाँ लगा हुआ है। आज चूँकि मैं यहाँ पर ही रहा हूँ, कल आ गया था, मैं हमारे दूसरे आश्रम है जम्मू में, वहाँ था, तो यहाँ पर काफ़ी लोगों का आना जाना रहता है और भगवान कामेश्वर सबकी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। और जो शीश है ना, वो खाटू श्याम जी जो राजस्थान में है जगह, शीश वहाँ प्रकट हुआ जब खाटू श्याम जी जगह वहाँ पर, क्योंकि जब महाभारत हो गया, पांडवों ने महाभारत में जीत हासिल, हासिल कर ली और पांडव उस शीश के पास भगवान लेकर जाते हैं तो पूछते हैं, बताओ पांडवों ने किस किस को मारा है?
हाँ जी। अच्छा, खाटू राम। अच्छा।
देखा शीश देख रहा था, तो बताओ किस किस ने किसको मारा है? तो शीश ने कहा, ना किसी को मैंने मरते देखा ना मारते देखा, यहाँ तो भग सुदर्शन चक्र ही चलते देखा है। कर तुम अकर तुम अन्यथा कर तुम ईश्वरा परमेश्वरा। तब पांडवों का अहम शांत हुआ तो भगवान से बर्बरीक ने कहा, मेरा तो नाम ही समाप्त हो जाएगा। भगवान ने आशीर्वाद दिया कि कलयुग में मेरे नाम से तुम्हारी पूजा होगी। तो वह शीश खाटू जो जयपुर के पास रींगस जगह है वहाँ पर निकला और वहाँ पर सिर की पूजा हो रही है, यहाँ धड़ की पूजा होती है।
अ, अ, स्वामी जी, ये, अ, ये जो सावन दा जेह्ड़ा म्हीना ऐ, सनातन धर्म च जेह्ड़ा बड़ा म्हत्तव ऐ और भोले शंकर हुंदा एह् म्हीना मन्नेआ जंदा ऐ। इस म्हीनै शिव आराधना होंदी ऐ, शिव धाम उप्पर बड़े बड्डे मेले लगदे न और हजारें दी तदाद च जेह्ड़े शिव भक्त न ओह् औंदे न, जलाभिषेक करदे न। तो तुस केह् आखना चांह्दे ओ कि केह् खास म्हत्तव ऐ इस म्हीने दा?
श्रावण मास जो है ये भगवान शंकर को बड़ा प्रिय है और भगवान शंकर को इतना प्रिय है कि भगवान शंकर की जो आराधना जो व्यक्ति इन चार सोमवारों में करता है, इनके नियम करता है, अनुष्ठान करता है, अभिषेक करता है, भोलेनाथ उनको मुक्ति प्रदान करते हैं। जो भी उस व्यक्ति की इच्छा हो, अगर उसको लौकिक इच्छा है, धन की इच्छा है, पुत्र की इच्छा है, सांसारिक सुखों की इच्छा है, भक्ति की इच्छा है या मोक्ष की इच्छा है, जिस प्रकार की इच्छा को, लालसा को लेकर व्यक्ति, मनुष्य भगवान की, शिव की आराधना इन चार सोमवारों में नियम से करता है, भोलेनाथ उसकी इच्छा पूर्ण करते हैं। और ये जो चार सोमवार हैं, एक कोई गरड़िया था ना, वो अपनी भेड़ों को चराने जाता था। तो जब भेड़ चराने जाता था तो जंगल में वो जल भी लेके जाता था कि जंगल में पानी कहाँ मिलेगा। तो जहाँ बैठता था जिस वृक्ष के नीचे ना, तो पानी पीता और कुछ पानी अनासुरती वहाँ गिर जाता था। वहाँ एक शिव जी की रुद्री पड़ी थी, तो उस पानी भी गिरे और जब हवा चले या वृक्ष हिले तो पत्ते भी गिर जाएं। तो भगवान विचार करते थे, आज सोमवार का दिन है, श्रावण मास है, आज ये भक्त नियम से मेरी आराधना कर रहा है। तो चौथे सोमवार भगवान प्रकट हो गए और कहा, भैया बरम्बू बर मांगो। उन्होंने कहा कौन हो? उन्होंने कहा मैं भोलेनाथ हूँ। उन्होंने कहा मैं तुम पर प्रसन्न हूँ क्योंकि तुमने चार सोमवार लगातार मेरे पे जल आराधना की है, मेरी सेवा की है, इसलिए वर मांगो। तभी से ये परंपरा शुरू हो गई कि श्रावण मास में भगवान शंकर के यहाँ पर रुद्राभिषेक होते हैं, भविष्य भगवान शंकर का अभिषेक होता है। लोग बड़ी श्रद्धा भक्ति से भगवान शंकर पर जलधारा करते हैं, पुष्पों की चढ़ाते हैं, बेलपत्र चढ़ाते हैं, भंग अक धतूरा चढ़ाते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं। तो जो व्यक्ति जिस कामना को लेके करता है उसकी वह कामना पूर्ण होती है। इसलिए श्रावण मास जो है वो अत्यंत फल देने वाला है। इसलिए मैं आपके माध्यम से सभी को कहूँगा कि श्रावण मास में भगवान का ध्यान करें, भगवान का पूजन करें। भगवान की आराधना करने से जीव को भक्ति, मुक्ति, शक्ति सब प्राप्त होती है, चतुर्थ फल प्राप्त होते हैं। इसलिए श्रावण मास में सभी को भगवान शंकर की आराधना करनी चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। महामंडलेश्वर स्वामी महंत श्री रामेश्वर दास होर तुसेंगी श्री कामेश्वर मंदर एह् जेह्ड़ा तुसें दिक्खेआ ऐ अखनूर दे बारे च पूरी विस्तार पूर्वक जेह्ड़ी जानकारी देआ करदे हे और उ'नें सौन म्हीने दे म्हत्तव उप्पर बी लोऽ पाई कि सौन म्हीनै भगवान शंकर हुंदी कि'यां तुसें आराधना करनी और तुसेंगी इसदा केह् जेह्ड़ा फल ऐ ओह् प्राप्त होंदा ऐ। तुस इस अंक च इन्ना गै, अगले अंक च अस कुसै होर दूई धार्मिक थाह्रा दे म्हत्तव दे बारे च तुसेंगी जानकारी देगे। मिगी देओ इजाजत। नमस्कार।